हम बात कर रहे हैं आलोक इंडस्ट्रीज़ की। अगर आज के दिन की बात करें तो फ़िलहाल हमको दो परसेंट के अपसाइड के साथ ट्रेड होता हुआ नज़र आ रहा है और स्टॉक लगातार गिरावट में था। हमने देखा कि ट्वेंटी रुपीज़ पचास पैसे के लेवल से स्टॉक लगातार गिरावट में था, हम देख सकते हैं। और जब गिरावट आई है तो स्टॉक ने सोलह रुपये पर अपना सपोर्ट बनाया है और ऊपर की ओर अब सस्टेन होता हुआ नज़र आ रहा है। इसी रेंज में सस्टेन होता होता हुआ हमको नज़र आ रहा है। जिन्होंने अब यहाँ एंट्री बनाई है सोलह रुपये के लेवल पर, वह अभी भी इस लेवल में बने हुए अपना एग्जिट करने के लिए तैयार नहीं, वो इसी लेवल पर टिका हुआ स्टॉक नीचे की ओर ब्रेकडाउन करने के लिए तैयार नहीं। तो यहाँ से हमको एनी टाइम एक बड़ा जंप देखने के लिए मिल, मिल सकता है, क्योंकि आप
अगर आप डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।
अब स्टॉक आप ट्रेंड में है। अगर आप चाहे तो सोलह रुपये सॉरी पंद्रह रुपये चालीस पैसे के स्टॉप लॉस के साथ कंटिन्यू कर सकते हैं। जैसे ही स्टॉक अठारह रुपये के लेवल को ब्रेकआउट करेगा तो उसके बाद हमको बड़ा जंप देखने के लिए मिलेगा, सर्किट भी हीट होते हुए नज़र आ सकता है। उसके बाद हमको बीस रुपये पचास पैसे तक के टारगेट शॉर्ट टर्म में इसमें देखने के लिए मिल सकते हैं।